नमस्कार, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर खोज खबर कार्यक्रम। खबर की खोज, सच की पड़ताल, जनपक्ष नजरिया, बेखौफ, बेबाक, सत्ता का झूठ बेनकाब। आग में तपी पत्रकारिता दागती है सवाल दर सवाल। आज देश महात्मा गांधी को याद कर रहा है। आज अहिंसा और सत्य दोनों ही कसौटियों पर भारतीय लोकतंत्र दांव पर लगा हुआ है। सवाल यह नहीं है कि हम कैसे 1869, 1869 में गुजरात के पोरबंदर में जन्मे मोहनदास करमचंद गांधी को देखते हैं, उन्हें याद करते हैं। सवाल सबसे बड़ा यह है कि आज महात्मा गांधी को जिन मुद्दों के लिए, जिन कसौटियों के लिए सिर्फ देश ही नहीं पूरी दुनिया में याद किया जाता है, जिसकी दुहाई हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दुनिया भर में किसी भी मंच पे जाएं उन्हें देनी पड़ती है, वह सच और सत्य, अहिंसा, दो कसौटियां हैं जिनके लिए महात्मा गांधी को दुनिया भर में एक मिसाल के तौर पर याद किया जाता है। आप उनके पूरे रास्ते से सहमत, असहमत कुछ भी हो सकते हैं, लेकिन उनके यह जो प्रयोग हैं सत्य और अहिंसा के, और उन्होंने इस प्रयोग को जो आज़ादी की पूरी की पूरी लड़ाई चली उस दौरान उसके साथ जिस तरह से निर्वाह किया, इसे एक पब्लिक पॉलिसी में शामिल किया, इसे एक मिसाल के तौर पर अभी भी तमाम सरकारों को देश के अंदर और देश के बाहर मानना पड़ता है। लेकिन देखिए कि गांधी की हत्या जिस वजह से हुई, उनके हत्यारों ने उस समय भी कहा और उनके हत्यारों के पक्ष में खड़ी राजनीति आज भी कहती है, सीधे-सीधे उसका जश्न मनाती है कि उनकी हत्या मुसलमानों का पक्ष लेने की वजह से की गई। वह आजीवन और ख़ास तौर से अपने जीवन के अंत में जिस तरह की सांप्रदायिक नफरत फैलाई जा रही थी, जिस तरह से देश जल रहा था, उसका निषेध करते थे, खुलकर बोलते थे और अपने प्राण की बाजी भी इसके लिए लगाई गई। और शायद यही उनका जो योगदान है वह उन्हें बिल्कुल अनूठा और एक अलग राजनेता का दर्जा देता है। आज जब हम भारतीय लोकतंत्र को देखते हैं, बहुत साफ दिखाई देता है कि सच्चाई और अहिंसा इसका बिल्कुल उलट नज़ारा है। लोकतंत्र के बुनियादी आधार नष्ट किए जा रहे हैं, अल्पसंख्यक को निशाने पे लिया जा रहा है और यह सब अकारण ही नहीं हो रहा है, इसके पीछे पूरी की पूरी सत्ता काम कर रही है। लिहाजा आज जब हम गांधी को याद कर रहे हैं तो यह याद करना और भारतीय लोकतंत्र को खंगालना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है कि जिन वजहों से गांधी दुनिया भर में एक मिसाल बेमिसाल बने, उस पर भारतीय लोकतंत्र, हमारा प्यारा देश, हमारे देश की सत्ताएँ कहाँ खड़ी हुई हैं। खास तौर से अगर हम बात करें 2014 के बाद के भारत की, जिस पर जिक्र करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि 2014 के बाद से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जब पहली बार सत्ता संभाली, उसके बाद से गांधी को लेकर एक दूसरे ढंग का विमर्श देश भर में शुरू हुआ, दूसरे ढंग का विज्ञापन गांधी के इर्द गिर्द निर्मित किया गया। गांधी को जोड़ा गया swacch bharat से। गांधी, झाड़ू, सफाई, स्वच्छकार समाज, ये सारी चीज़ें बिल्कुल सुनियोजित ढंग से हमारे सामने आईं, देश ने देखा। 2014 में जो swacch bharat अभियान शुरू हुआ था, वह 2021 में कहाँ पहुँचा है, उससे क्या हासिल करना चाह रहे थे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, इस पर हम अपने कार्यक्रम के अंत में बात करेंगे। अभी सवाल गांधी को याद करने के लिए जो दो बैसाखियाँ हमें मिली थीं, जो दो चश्मे के लेंस हमें मिले थे, सच और अहिंसा, उस पर भारत कहाँ खड़ा है, इस पे हम बहुत विस्तार में नहीं, महज कुछ घटनाओं से आपके सामने जिस तरह से भारतीय लोकतंत्र दांव पे लगा है उस पर हम चर्चा करेंगे। इसके लिए 2014 से लेकर अभी तक के तमाम वाक़े हम आपके सामने नहीं रख रहे, ना हम आपको बता रहे हैं कि किस तरह से इस देश में लिंचिंग को, यानी भीड़ द्वारा पीट पीट कर मार डालने को नया नॉर्मल बना दिया गया, ना ही उसके विस्तार में जा रहे हैं कि किस तरह से इस देश ने कोरोना काल तक में दूसरे धर्म के लोगों के प्रति नफरत उड़ेली थी और उसे सरकारी संरक्षण हासिल था। अभी ताज़ा ताज़ा खबर सामने है कि किस तरह से पत्रकार बिरादरी के एक युवा साथी सिद्दीक कप्पन, उनके, उनको जो पिछले 5 अक्टूबर को गिरफ्तार किया था, उनके ऊपर 5000 पन्ने का चार्जशीट अंततः योगी सरकार ने हमारे सामने पेश किया है। और देखिए, यह जो एग्जाम्पल है, यह जो उदाहरण है, यह जो नज़ीर है, यह बताती है कि जब इस सरकार को मुसलमान के खिलाफ नफरत उड़ेलनी होती है तो वह किस तरह का झूठ गढ़ती है, हमारे सामने पेश करती है। इसकी ताज़ा मिसाल यह पाँच हजार पन्ने की चार्जशीट है। सिद्दीक कप्पन पिछले साल 14 सितंबर को 2020 में उत्तर प्रदेश के हाथरस के एक गांव में दलित लड़की के साथ सामूहिक बलात्कार हुआ था, उसकी कवरेज के लिए जा रहे थे, जैसे हम तमाम लोग गए थे ठीक उसी तरह से। 5 अक्टूबर को उत्तर प्रदेश पुलिस ने उन्हें हाथरस कॉन्स्पिरेसी में गिरफ्तार किया गया। हाथरस साजिश। अब देखिए, झूठ जिसकी दुहाई बिल्कुल दूसरे ढंग से इस समय दी जा रही है, सच की हत्या किस तरह से की जा रही है, इसकी यह ताज़ा मिसाल है। वह गए थे उस घटना पर कवर करने के लिए, खबर बनाने के लिए। ये जो चार्जशीट आई है इसमें साफ-साफ लिखा गया है कि सिद्दीक कप्पन मुसलमानों को भड़काने की कोशिश करते थे। वह अपनी लेखन में मुसलमानों को पीड़ित के तौर पर, विक्टिम के तौर पर दिखाते थे। सवाल यह है कि पूरा का पूरा मामला इस बात पर टिका हुआ है कि सिद्दीक कप्पन वहां जाकर कुछ हिंसा फैला रहे थे। हाथरस में बलात्कार दलित लड़की के साथ हुआ, वहां पर मुसलमान एंगल कोई नहीं था जब तक सिद्दीक कप्पन गिरफ्तार हुए या जब मैं आपसे बात कर रही हूं तब से लेकर अभी तक कोई प्रमाण नहीं है कि वहां पर मुसलमानों का कोई रोल हो रहा था। दलित समुदाय में और ख़ास तौर से सफाई कर्मचारी समुदाय में बहुत गुस्सा था, जिस तरह से हत्या हुई थी, जिस तरह से लाश जलाई गई थी, जिस तरह से सरकार पूरी की पूरी बलात्कारियों के पक्ष में, उन्हें बचाने के पक्ष में खड़ी हुई थी। लेकिन अब आप देखिए कि सरकार एक साल तकरीबन हो गया, उसके बाद जब हमारे सामने चार्जशीट आती है तब मामला बिल्कुल दूसरे ढंग से पलट दिया जाता है। यह है गांधी के सत्य की हत्या। इसी तरह से हमें दिखाई देता है अभी उत्तर प्रदेश में जिस तरह से मनीष गुप्ता की हत्या हुई, उस पर जो योगी सरकार का रवैया था वह बिल्कुल अलग था। हमने देखा कि वहां पर योगी सरकार तुरंत हिली, तुरंत वहां पर पीड़ित के पक्ष में पहुंची, यहां तक कि मुख्यमंत्री ने पीड़ित के परिवार से मुलाकात की। लेकिन ऐसा कुछ हाथरस या मुसलमानों के परिवारों पर जब हिंसा होती है, हमले होते हैं, नहीं होती है। यानी गांधी के बिल्कुल उलट, जहां गांधी सत्य और अहिंसा की बात करते हैं, वहीं आज हमें दिखाई देता है कि गांधी के भारत में सरकारें प्रतिशोध की राजनीति कर रही हैं। यह सिर्फ एक राज्य की बात नहीं, यह केंद्र से लेके तमाम राज्यों में जहां पर भी भाजपा का शासन है, वहां खुलेआम दिखाई देता है कि प्रतिशोध की यानी बदले की राजनीति हो रही है। जबकि गांधी की पूरी की पूरी राजनीति, उनका पूरा का पूरा जीवन, जब हम 2 अक्टूबर को याद करते हैं तो हमारे सामने आता है कि वह बात करती है कि हमें वार्ता करनी चाहिए, हमें प्रतिशोध नहीं, हमें बदला नहीं, हमें हिंसा नहीं चाहिए। लेकिन आज इसके बिल्कुल उलट खड़ी है भारत की राजनीति और लोकतंत्र में सत्य और अहिंसा दांव पर लगा हुआ है। इसी तरह से कश्मीर से लेकर किसान तक हमें दिखाई देता है कि जब कश्मीर में किस तरह से अधिकारों का हनन हो रहा है, किस तरह से बिल्कुल दूसरे ढंग से भारतीय स्टेट, इंडियन स्टेट बदला लेने पर उतारू है, उसकी बात बहुत कम होती है। और भारतीय किसान, हमारा अन्नदाता किस तरह से एक साल नवंबर में पूरा हो जाएगा, तब से वह सड़कों पर है, देश की राजधानी की सरहद पर बैठा हुआ है, देश के अलग-अलग हिस्सों पे आंदोलनरत है। सिर्फ उसकी मांग एक है, उसकी मांग है कि तीन कृषि कानून जो मोदी सरकार लाई है उसे वह वापस ले ले। लेकिन हमें दिखाई देता है कि गांधी के इस भारत में जहां गांधी लोक को यानी अंतिम जन को सबसे अहमियत देते हैं, उसी के इर्द गिर्द पूरी राजनीति अपनी विकसित करते हैं और अंग्रेजों को भारत से बाहर निकालने का एक अहम योगदान देते हैं। उसी भारत में देश का अन्नदाता, जिस पर रीढ़ टिकी है हमारी सकल घरेलू उत्पाद की, हमारी पूरी राजनीति की, अर्थव्यवस्था की, उसकी सिरे से अनदेखी है। और उसकी मदद के लिए हमारे जो लोकतंत्र के चारों खंबे हैं उनमें से एक भी खंबा सामने नहीं आता। चाहे किसी भी खंबे की आप बात करें, वे सारे के सारे इस समय सत्ता के खौफ के आगे लमलेट नजर आते हैं। आइए अब चलते हैं उस मिशन की ओर जिसको मोदी सरकार ने गांधी के जन्मदिन से सीधे-सीधे जोड़ा। 2014 से लेकर अब तक 2 अक्टूबर यानी swacch bharat मिशन, इस रूप में गांधी को मोदी सरकार ने अपने पोस्टरों में जगह दी, अपने तमाम प्रचार प्रसार में जगह दी। गांधी उर्फ swacch bharat. आज की तारीख में जब हम आपसे बात कर रहे हैं उस समय देश में अर्बन swacch bharat मिशन 2, जिसमें तकरीबन एक दशमलव बयालीस लाख करोड़ रुपए का पूरा का पूरा आवंटन है, उसके बारे में बातचीत हो रही है, धूम धड़ाके से योजनाएं सामने आ रही हैं। लेकिन यहाँ पर ठहर कर बात करना बेहद ज़रूरी है।
वजह बहुत बड़ी है कि जब मोदी सरकार ने swacch bharat मिशन लागू किया था 2014 में, तब बहुत बड़े-बड़े दावे किए गए थे। उसमें बताया गया था कि किस तरह से इस मिशन के जरिए ओपन डेफिकेशन फ्री कंट्री हो जाएगा, यानी खुले में शौच कहीं नहीं होगा, शौचालयों का निर्माण होगा, देश मैला प्रथा से पूरी तरह से मुक्त हो जाएगा। यह सब कुछ सरकारी दस्तावेजों में दर्ज है। लेकिन तब से लेकर आज तक अगर हम आपसे बात करें तो हमें दिखाई देता है कि इस मिशन के इर्द-गिर्द शौचालयों का निर्माण तो बहुत बड़े पैमाने पर हुआ, एक दूसरे ढंग की बिजनेस इंडस्ट्री शुरू हुई, लेकिन जो सफाई करने वाला समाज है, जो साफ करते हैं हमारे टॉयलेट, जो मैला उठाने वाले लोग हैं, जो गटर साफ करने वाले लोग हैं, जो सेप्टिक टैंक साफ करने वाले लोग हैं, उनके ऊपर कुछ भी खर्च नहीं किया गया। आपको इस समय स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा कि swacch bharat मिशन जब शुरू हुआ था तब से लेकर आज तक सरकारी खर्चों के हिसाब से कितना पैसा इस मद में खर्च किया गया। जीरो गिनने मुश्किल हैं और यह सिर्फ जो बजट में आवंटन है वह है। इसके अलावा बड़े पैमाने पर सेस लगाया गया, हमने आपने सबने पैसा दिया swacch bharat सेस के रूप में। लेकिन तब से लेकर आज तक इस देश में कम से कम 5 से 6 राज्य ऐसे हैं जहां आज भी भारतीय नागरिक मैला ढो रहे हैं, हाथों से मैला ढो रहे हैं। इस समय आपको विजुअल कुछ दिखाई दे रहे होंगे स्क्रीन पर। ये सब 2014 के बाद से अब तक के भारत में हो रहा है, पुरानी बात नहीं है। हालांकि यहां पर हम आपको बताना चाहेंगे कि संसद के भीतर मोदी सरकार बहुत जोर शोर से यह दावा करती रही, इस साल भी दावा किया, मंत्री ने रखा कि मैला मुक्त हो चुका है भारत, किसी की भी मौत नहीं हुई मैनुअल स्कैवेंजिंग से, और वह भी तब जब इस देश में 2013 का कानून है, 2014 में सुप्रीम कोर्ट का जारी किया हुआ बहुत ही अहम फैसला है। ये दोनों ही बातें इस बात को स्थापित करती हैं, चाहे वो कानून हो या सुप्रीम कोर्ट का फैसला, कि कोई भी व्यक्ति किसी भी रूप में अगर मानव मल, ह्यूमन शिट को साफ करता है, उसका डिस्पोजल करता है, उसको फेंकता है, उसको उठवाता है, किसी भी रूप में वह मैनुअल स्कैवेंजर है। सरकार यह भी जानती है कि हर साल कितने लोग इस देश में गटर में मरते हैं, सीवर और सेप्टिक टैंक को साफ करने में कितने लोगों की मौत होती है। अभी हाल के कुछ आंकड़े आपको दिखाई दे रहे हैं, जो दर्ज खबरें हैं जिन पे सरकार के तमाम नुमाइंदों तक प्रेस रिलीज गई है, पूरे के पूरे लेटर्स गए हैं, उनको ही अगर हम जोड़ लें तो 600 से अधिक भारतीय नागरिक सीवर और सेप्टिक टैंक में अपनी जान गंवा चुके हैं, या यूँ कहिए कि उनकी हत्या हो चुकी है, उनकी हत्या की गई है सिस्टम के द्वारा। इन तमाम चीजों पर एक तरफ swacch bharat मिशन का तमाम ढोल नडारा बजता रहता है। आप अपने घर में आसपास देखते होंगे, हर जगह दीवारों पर बड़े-बड़े पोस्टर्स लगे हुए हैं, बैनर चिपके हुए हैं, दीवारें रंगी हुई हैं, सब कुछ हो रहा है, उस पे पैसा खर्च हो रहा है, लेकिन देश को साफ करने वाले समुदाय के ऊपर, उसके जीवन को बदलने पर कोई खर्चा नहीं किया इतने सालों में मोदी सरकार ने। लेकिन जैसा कि हमने अपने कार्यक्रम में पहले कहा कि जिस तरह से झूठ का बोलबाला होता है, जिस तरह से झूठ को प्रचारित प्रसारित किया जाता है, उसमें ऐसा लगता है कि झूठ ही सच हो गया है। लेकिन यहाँ तो भारतीय नागरिकों की बात हम कर रहे हैं जिनकी लाशें हमारे सामने हीर हैं। इस पूरे मुद्दे पर हमने बात की बेजवाड़ा विल्सन से, जो सफाई कर्मचारी आंदोलन के नेता हैं और इस मुद्दे पर कोर्ट से लेकर संसद तक अपना दखल देते रहे हैं, सवाल उठाते रहे हैं। आइए सुनते हैं बेजवाड़ा विल्सन किस तरह से सरकार की इस योजना को देख रहे हैं। 2014 में शुरू हुआ swacch bharat अभियान, अभी 2021 में है। क्या स्थिति है ज़मीन पर और लाखों रुपए का बजट है इस साल भी?
swacch bharat है ये टॉयलेट निर्माण के लिए प्रधानमंत्री ने लॉन्च किया। इस पे महिला प्रथा उन्मूलन का एक बात भी नहीं है और इतने साल इतने टॉयलेट कंस्ट्रक्ट करने के बाद भी आज भी सारे गांवों पे अभी भी महिला बाहर जा रहा है सोच के लिए। दूसरा बात है, वो महिला प्रथा अभी भी उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार, झारखंड, जम्मू कश्मीर और दो तीन अन्य राज्यों पे अभी भी ड्राई लेटरिन है। मतलब swacch bharat में कह सकती उनका पूरा गोल क्या है इसका अचीव नहीं कर पाए।
पार्लियामेंट में, संसद में सरकार ने कहा कि मैला प्रथा नहीं है, मैनुअल स्कैवेंजिंग नहीं है। दो दो बार इस साल सरकार राज्यसभा और लोकसभा दोनों जगह यह बात बोल चुकी है।
ये बहुत अपमानवीय, अमानवीय है। ऐसा काम बिल्कुल वो लोग ने नहीं कहना, ऐसा उनका भी सबका जानते हैं। दूसरा बात है, ये देश का एक ऐसा नागरिक है, उनका खुद अधिकार के लिए बाहर नहीं आ सकती, कहीं नहीं कह सकती मैं हाथ से महिला उठा रहे हैं। ऐसा लोग अभी भी ये देश का अंदर काम कर रहे हैं, उनका पहचान करना सरकार का सबसे बड़ा जिम्मेदारी है।
वो इंस्टेड ऑफ डूइंग दैट ये नहीं कर रहा है, फिर अभी आके देश पे कहीं भी कोई ये काम नहीं कर रहा है बता रहे हैं। ये बात का, काफी बार बोल चुका, बट swacch bharat का बाद ये बात बोलना ये बहुत अपमान हुई है।
लेकिन swacch bharat के एक मिशन में तो मैनुअल स्कैवेंजिंग फ्री है ही।
swacch bharat पहले से कह रहा है मैला प्रथा उन्मूलन हम करेंगे, ड्राई लेट्रिन खत्म हो जाए तो वो खत्म हो जाएगा, बट ड्राई लेट्रिन के ध्वंस नहीं किया, उनका किसी का भी कुछ पैसा के लिए ये योजना सारे बनाया। ये योजना का मुख्य उद्देश्य क्या होते हैं मुझे पता नहीं। मुझे एक बात बहुत स्पष्ट है, ये देश पे आज भी हाथ से महिला उठा के जीने एक इंसान, एक नागरिक अभी भी है, इसका कोई भी प्रधानमंत्री ध्यान नहीं रख रहा है। दूसरा बात है, ये देश का अंदर सीवर का सेप्टिक टैंक का अंदर घुसा के मार डालने के काम हम अभी बंद नहीं कर रहे हैं। वो प्रधानमंत्री का सात साल का खत्म करके अभी दूसरा साल का पहुंचने के समय मेरा एक ही सवाल है, आपका पूरा शासन पे आप महिला प्रथा उन्मूलन के लिए क्या किया, उनका पुनर्वास के क्या पैसा दिया? ये महिला पुनर्वास के लिए लड़ रहा है, उनका बात नहीं सुन रहा है। दो लाख करोड़ रुपया swacch bharat का नाम से क्यों लोग का टैक्स का पैसा आप ऐसा किया? दूसरा तीसरा बात है, ये यांत्रिक रूप से ये सारे सीवेज सेप्टिक टैंक साफ करके जान बचा के सफाई कर्मचारी लोग का जिंदा होने के आपका कुछ योजना बनाया क्या? क्यों आज तक टेक्नोलॉजी पे एक पैसा भी भारत सरकार आज तक इन्वेस्ट नहीं किया? बुलेट ट्रेन पे इन्वेस्ट करना पैसा है, आप विस्ता बनाना पैसा है, और आप पार्लियामेंट बनाना, नया घर बनाना, सब पैसा होते हैं। हमारे लिए आपके पास पैसा नहीं होते हैं क्या? ये बात सारे सफाई कर्मचारी पूछ रहा है आज।
यानी एक बात बहुत साफ है कि गांधी के भारत को प्रतिशोध के भारत में तब्दील किया जा रहा है, नफरत की राजनीति फैलाई जा रही है और झूठ को ही सबसे बड़े सच के तौर पर पेश किया जा रहा है। यहाँ आप सोच रहे होंगे कि हम बात कर रहे हैं कि किस तरह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब संयुक्त राष्ट्र महासभा की बैठक में शामिल होने गए थे, उस समय किस तरह से भक्तगणों ने न्यूयॉर्क टाइम्स का एक फर्जी झूठा पेज बनाया, हम उसकी बात नहीं कर रहे। यह सब तो छोटी बातें हैं, लेकिन कम से कम इससे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जिस तरह से न्यूयॉर्क टाइम्स को खंडन जारी करना पड़ा और कहना पड़ा कि यह हमारा पेज नहीं है, यह एक झूठ है। यह झूठ जब फैलता है तो वह बहुत गंदा और कुरूप हो जाता है। और जगत में भारत का जो नाम है, क्योंकि हर जगह इन सरकारों को भी याद रखना ज़रूरी है और उनके भक्तगणों को भी याद रखना ज़रूरी है कि आज भी देश और दुनिया में गांधी के नाम को ही सबसे बड़े नाम के तौर पर भारत के संदर्भ में देखा जाता है। तो कम से कम जब वह गांधी का नाम लेते हैं तो इस तरह का झूठ और इस तरह की हिंसा और नफरत फैलाने का मतलब है कि आप गांधी के देश के खिलाफ काम कर रहे हैं। शुक्रिया।